होश ना खबर है ये कैसा असर है, तुमसे मिलने के बाद दिलबर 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 दिलबर। दोस्तों, आप जब भी ये गाना सुनते होंगे तो सुष्मिता सेन का नाम आपकी जुबान पर ज़रूर आता होगा। इन्होंने अपनी खूबसूरती से पूरी दुनिया को अपना दीवाना बनाया है। ये एक ऐसी अभिनेत्री हैं जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में काफ़ी पॉपुलैरिटी हासिल की है। लेकिन दोस्तों, आप इनके बारे में तो सब जानते हैं, पर क्या आप इनके हस्बैंड के बारे में जानते हैं कि वह कौन हैं, क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं? अगर आप भी इनके बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए और साथ ही मिस यूनिवर्स के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सुष्मिता सेन का जन्म उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर को हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में हुआ था। अगर बात करें इनकी स्कूलिंग की तो इन्होंने वायुसेना गोल्डन जयंती संस्थान नई दिल्ली से की और ग्रेजुएशन की पढ़ाई दिल्ली यूनिवर्सिटी से की। दोस्तों, अगर बात करें इनके फिल्मी करियर की तो इन्होंने मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने के बाद अपनी पहली हिंदी फिल्म दस्तक से बॉलीवुड में अपना डेब्यू किया था और इसके बाद इन्होंने तमिल फिल्मों में भी अपना कदम रखा और साल उन्नीस सौ सतानवे की फिल्म रत्तुगण से तमिल इंडस्ट्री में भी अपना डेब्यू किया और इसके बाद इन्होंने कई और फिल्मों में भी काम किया जिनमें बीवी नंबर वन, आंखें, मैं हूं ना, सिर्फ तुम, बेवफा और मैंने प्यार क्यों किया जैसी हिट फिल्में शामिल है। इन फिल्मों को करने के बाद इन्हें कई पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया था, जिनमें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री और फिल्म फेयर पुरस्कार शामिल है। इन्हें आखिरी बार फिल्म निर्बाक में देखा गया था और खबरों की माने तो कहा जा रहा है कि ये जल्द ही फिल्मों में कमबैक करने वाली है। वहीं अगर बात करें इनके रियल लाइफ हस्बैंड के बारे में तो इन्होंने अभी तक शादी नहीं की है और ये अभी भी ये अभी भी अविवाहित है, लेकिन ये किसी के साथ रिलेशनशिप में ज़रूर है और उनका नाम रोहमन शॉल है। अगर बात करें इनकी मुलाकात की तो इन दोनों की मुलाकात गाला के एक फैशन शो में हुई थी। तभी से इन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया और इन्होंने एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया। और खबरों के मुताबिक रोहमन शॉल ने सुष्मिता सेन को शादी के लिए प्रपोज भी कर दिया है और जल्द ही ये दोनों शादी भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये प्रेम और ऐसी खबरें कितनी सही हैं, इस बारे में सुष्मिता सेन ने कोई बात नहीं कही है। फिलहाल इसे महज एक अफवाह ही करार दिया जा रहा है। तो दोस्तों, आपको सुष्मिता सेन की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद है? आप हमें उस फिल्म का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी ऐसी ही और खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।